आज़ादी के बाद से देश गवाह है कि जब जब सल्तनत ने शिक्षा को सियासत से जोड़ा है, तब तब छात्रों ने अपनी चुप्पी को तोड़ा है। साल 2019 में भी देश के कोने कोने से प्रशासन के खिलाफ, सरकार के खिलाफ छात्र सड़कों पर उतरते रहे हैं। ये कह सकते हैं कि ये साल छात्रों के बड़े आंदोलनों का गवाह बना है। तो छात्रों ने कब, कहां, क्यों की सरकार की मुखालफत, हक की लड़ाई कैसे सड़क पर आई, आइए देखते हैं इस विशेष रिपोर्ट में। देश के ज्यादातर प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय अक्सर सुर्खियों में रहते हैं। इसकी वजह उनकी श्रेष्ठ शिक्षा नहीं, बल्कि छात्रों की हर विषय पर गहरी समझ और जागरूकता है, जो सत्ता को चुनौती देता है, जो उनके अधिकारों के हनन के खिलाफ होता है। इस साल जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, जामिया मिलिया इस्लामिया, दिल्ली विश्वविद्यालय, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय समेत कई शैक्षणिक संस्थानों में छात्रों ने हक की आवाज उठाई है। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ पूरा देश उठ खड़ा हुआ। हैदराबाद, मुंबई, कोलकाता के साथ जामिया के छात्रों ने भी नागरिकता पर सवाल उठाया, लेकिन उस पर ऐसा बवाल मचाया गया कि शांत रहने वाले जामिया को ही अशांत कर जंग का मैदान बना दिया गया, जिसकी तस्वीरें पूरी दुनिया ने देखी और फिर देश विदेश में मोदी सरकार की किरकिरी हुई। जेएनयू का नाम अक्सर विवादों से जुड़ता रहा है। यहाँ से उठी छात्रों की आवाज कई सरकारों को हिला चुकी है। इस साल भी छात्रों ने मोदी सरकार के फरमान की नाफरमानी कर परेशानी बढ़ा दी। संसद से लेकर सड़क तक फीस बढ़ोतरी को लेकर ऐसा हंगामा खड़ा हुआ कि सरकार को झुकना ही पड़ा। दिल्ली विश्वविद्यालय भी छात्रों के आंदोलन का गवाह बना है। इस साल यहाँ शिक्षकों के खाली पदों को भरने की प्रक्रिया को लेकर जमकर विरोध किया गया। शिक्षकों से लेकर छात्रों ने विश्वविद्यालय को जंग का मैदान बना दिया। कई दिनों तक छात्र सड़कों पर हंगामा करते रहे, सरकार को जगाते रहे। बीएचयू में संस्कृत के प्रोफेसर डॉक्टर फिरोज खान की नियुक्ति को लेकर छात्रों ने जमकर बवाल मचाया। करीब 20 दिन तक छात्र नियुक्ति के विरोध में धरने पर बैठे रहे। इस हंगामे को धर्म की सियासत से भी जोड़ा गया, लेकिन छात्रों ने नियुक्ति पर नियमों की अनदेखी का आरोप लगाया, मगर बावजूद इसके सवाल जात और धर्म को लेकर ही उठते रहे। प्रोफेसर की नियुक्ति के अलावा छात्रों ने अपने साथ हुई बदसलूकी को लेकर भी मोर्चा खोला। प्रोफेसर की बर्खास्तगी के लिए छात्राएं रात भर सड़क पर बैठी रहीं, पुलिस छात्रों को खदेड़ती रही, लेकिन वो इंसाफ की आवाज उठाती रहीं। इस विरोध ने सरकार को हिलाकर रख दिया, जिसके बाद प्रोफेसर शैल कुमार चौबे पर कार्रवाई हुई। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी भी नारेबाजी को लेकर इस साल सुर्खियों में रही। छात्रों ने बुनियादी सुविधाओं की मांग को लेकर योगी सरकार की जमकर घेराबंदी की। बाबे सैयद गेट पर करीब एक हफ्ते तक छात्र डटे रहे और नारे लगाते रहे कि बाबे सैयद गेट पर लेकर रहेंगे आजादी, तुम्हें देनी होगी आजादी, लड़कर लेंगे जीने मरने की आजादी, भाजपा से भी, आरएसएस से भी, योगी से भी आजादी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में छात्र संघ बहाली की मांग को लेकर छात्रों ने मोर्चा खोला और सात दिन तक आमरण अनशन किया। इसके अलावा कई और मुद्दों को लेकर विश्वविद्यालय में हंगामा बरपता रहा। देश में अक्सर छात्र और नौजवान समुदाय एक बड़े परिवर्तन का वाहक बनता नजर आया है। इस साल भी कई आंदोलनों के जरिए छात्रों ने अपने अधिकार की आवाज से सरकार को हिलाया है।